हेलो एवरीवन, मैं विक्रांत आप सभी का competition Community में स्वागत करता हूं। आज हम दर्शनशास्त्र, जो कि CGPSC MAINS का एक महत्वपूर्ण सब्जेक्ट है, विषय है, उसका अध्ययन करेंगे। दर्शनशास्त्र में आप बहुत ही अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि CGPSC का सिलेबस बहुत ही कंसाइज है और इसमें टू द पॉइंट क्वेश्चंस आते हैं। चलिए आज का टॉपिक देखते हैं। आज हम पाश्चात्य दर्शन के दो प्रसिद्ध दार्शनिक, एक प्लेटो और दूसरे अरस्तु, इनके सिद्धांतों के बारे में पढ़ेंगे। प्लेटो के सद्गुणवाद के बारे में पढ़ने से पहले हम थोड़ा सा प्लेटो के बारे में जान जाते हैं। वे कौन थे, क्या करते थे। प्लेटो एक यूनानी दार्शनिक थे जिन्होंने बहुत ही अच्छे अच्छे सिद्धांत दिए, जिनमें से उनका एक प्रमुख सिद्धांत सद्गुणवाद था। प्लेटो का जन्म यूनान के एथेंस शहर के समीप में चार सौ सत्ताईस अट्ठाईस ईसा पूर्व के आसपास हुआ। ये एक बहुत ही संभ्रांत परिवार से ताल्लुक़ रखते थे। जब इनकी प्रारंभिक शिक्षा समाप्त हो गई तो इसके पश्चात जो है ये सुकरात के सानिध्य में आए। उस समय सुकरात जो है वो काफ़ी प्रसिद्ध दार्शनिक थे। इनकी प्रसिद्धि पॉजिटिव ना होकर निगेटिव ज़्यादा थी, क्योंकि इनके विचारों से लोग अप्रसन्न रहते थे, क्योंकि वे समाज में व्याप्त कुरीतियों का, प्रशासन में व्याप्त कुरीतियों को पॉइंट आउट करते थे, बताते थे ये गलत है, ये चीज़ें ऐसी होनी चाहिए थे और ये आपकी अवधारणा असत्य है। तो इसी कारण से उन्हें प्रशासन के द्वारा, शासन के द्वारा मृत्युदंड दे दिया गया। जब सुकरात की मृत्यु होती है तो प्लेटो बहुत ही ज़्यादा आहत होते हैं। उनका विश्वास जो है उस समय की शासन व्यवस्था से उठ जाता है। तो उसके पश्चात वो एक ऐसी शासन व्यवस्था जो बहुत ही ज़्यादा आदर्शवादी रहे, उनके आदर्श बहुत ही ज़्यादा उच्च रहे, ऐसी एक शासन प्रणाली के बारे में बताते हैं वो कि एक राजा कैसा होना चाहिए, राज्य कैसा होना चाहिए, उसकी प्रजा कैसी होनी चाहिए, न्याय कैसा होना चाहिए और भ्रष्टाचार का निवारण कैसे करना चाहिए। इन सारी बातों को बताने के कारण और इस उच्च प्रतिमान के होने के कारण उन्हें आदर्शवादी विचारक और प्रथम राजनैतिक दार्शनिक कहा गया, क्योंकि अब तक जितने दार्शनिक हुए थे उन्होंने राजनीति पे हाथ नहीं रखा था, राजनीति को अपने दर्शन में शामिल नहीं किया था। प्लेटो ही एक मात्र और पहले दार्शनिक हुए जिन्होंने राजनीति की बातों को, राजनीति के विषयों को दर्शन में शामिल किया। इस प्रकार से वो प्रथम राजनैतिक दार्शनिक हुए। इसी दौरान उन्होंने इन सारी बातों का उल्लेख अपनी द रिपब्लिक एक ग्रंथ की रचना की जिसमें किया हुआ है। उसी में एक उनका है न्याय का सिद्धांत। न्याय के सिद्धांत में वो कहते हैं, हर मनुष्य को प्रकृति के अनुरूप कार्य करना चाहिए, अन्यथा असंतुलन की स्थिति पैदा हो जाएगी। अब प्रकृति के अनुरूप वह कार्य क्या होता है? हर व्यक्ति में एक विशेष गुण विद्यमान होता है और उस गुण के कारण ही, उस गुण के प्रभाव से ही व्यक्ति अपना स्वभाव निर्मित करता है।
और स्वभाव निर्मित करता है, उसी के अनुसार कार्य करता है। तो इस प्रकार उनके न्याय का सिद्धांत क्या कहता है हमने जान लिया। अब वो गुण क्या होगा? प्लेटो ने बोला आत्मा के तीन अंग होते हैं, एक इच्छा या तृष्णा, दूसरी है भावना या मनोवेग, तीसरी है बुद्धि या ज्ञान। अब ये तीन उन्होंने अंग तो बता दिए, ये तीन वही अंग है जो मानव के स्वभाव का निर्धारण करते हैं। इन्हीं तीनों अंगों की सत्ता के अधीन रहकर ही मानव अपना कार्य करता है। अब ये तीनों अंग जो हैं प्रत्येक मनुष्य में विद्यमान होते हैं। यदि प्रत्येक मनुष्य में ये तीनों अंग विद्यमान हैं, तीनों सत्ताएं विद्यमान हैं, तो हर व्यक्ति का हर व्यक्ति का आचरण है, उसके कार्य हैं, एक समान हो जाएंगे। नहीं, लेकिन ऐसा नहीं होता। मैं अलग हूँ, आप अलग हैं, आपका कार्य अलग है, मेरा कार्य अलग है। इसके पीछे भी कारण है। उन्होंने बताया कि हर व्यक्ति में एक एक विशेष सत्ता की प्रधानता होती है। जैसे इच्छा की सत्ता होती है, भावना की सत्ता होती है, बुद्धि की सत्ता होती है। उसी के अनुरूप व्यक्ति जो है अपना कार्य करता है, बाकी दोनों सत्ताएं उस पर गौण रूप में विद्यमान होती है। आइए चलिए हम उन सत्ताओं को देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं हम कि तृष्णा या इच्छा की सत्ता। तृष्णा या इच्छा की सत्ता शब्द से ही क्लियर है, जिसमें लालसा ज़्यादा हो, जिसमें पाने की इच्छा ज़्यादा हो, ऐसे व्यक्ति जो हैं इच्छा और तृष्णा की सत्ता के अंतर्गत आते हैं। दूसरा है मनोवेग या भावना की सत्ता। मनोवेग और भावना की सत्ता अर्थात जिसमें भावना, जिसमें बहुत ही ज़्यादा अधिक भावना जो है ओतप्रोत होती हो, जैसे कि सैन्य वर्ग होते हैं उनमें देशभक्ति की भावना बहुत ज़्यादा होती है, उसी देशभक्ति की भावना से वो लड़ाई करते हैं। और तीसरा जो होता है ज्ञान और बुद्धि, इसकी सत्ता। इसकी सत्ता के अंतर्गत हम देखते हैं कि जो काफ़ी हम जिन्हें विद्वान मानते हैं वो लोग आते हैं। तो तृष्णा की सत्ता के अंतर्गत किन वो लोगों को रखा गया है? उत्पादक वर्ग, व्यापारी वर्ग, वाणिज्य वर्ग, उनको रखा गया है। क्यों? क्योंकि उनमें पाने की लालसा अधिक होती है अन्य लोगों के प्रति। अब मनोवेग भावना के अंतर्गत जैसे हमने बात की, सैन्य वर्ग को, सैनिकों को या उनसे जुड़े हुए कार्य करने वाले लोगों को रखा गया है। तीसरी सत्ता ज्ञान और बुद्धि की सत्ता है, उसके अंतर्गत प्रशासक वर्ग, दार्शनिक वर्ग और अध्यापक वर्ग, इनको रखा गया है। ये लोग वैसे होते हैं जिनमें ज़्यादा से ज़्यादा चिंतन करते हैं और बुद्धि का प्रयोग करते हैं। अब क्या इनको सत्ता के अधीन रहते हुए कार्य करने में किसी और अन्य चीज़ों की आवश्यकता नहीं है, किसी अंकुश की आवश्यकता नहीं है? लेकिन नहीं, यदि वो उस सत्ता के अधीन कार्य करते रहेंगे और निरंकुश रहेंगे तो असंतुलन की स्थिति पैदा होगी। जैसे तृष्णा या इच्छा की सत्ता के अंतर्गत कार्य करने वाले व्यक्ति उत्पादक जो हैं, यदि उनमें लालसा अत्यधिक हो जाए, अत्यधिक हो जाए तो वो क्या करेंगे? अनैतिक कृत्य करके लाभ प्राप्त करना चाहेंगे। तो उन पे वो अंकुश लगाने के लिए एक सद्गुण होना अति आवश्यक है, संयम या आत्मसंयम का सद्गुण।
यह संयम या आत्मसंयम का सद्गुण क्या होता है? वह सद्गुण जो उस व्यक्ति पे, जैसे एक व्यापारी है या एक उत्पादक करता है, उसको लाभ कमाने में थोड़ा सा समय तो लगेगा। यदि वह कम समय में अधिक से अधिक लाभ कमाना चाहता है तो उसको पॉसिबिलिटी है कि वो ज़रूर एक अनैतिक या गलत कार्य करे जिससे लोगों की भलाई ना हो, जिससे उनकी बुराई हो, जिससे उनका घाटा हो। तो उस चीज़ को रोकने के लिए उसमें संयम या आत्मसंयम का सद्गुण होना आवश्यक है। उसी प्रकार एक सैनिक है, एक सैनिक में यदि साहस नहीं होगा तो वो युद्ध क्षेत्र, रण क्षेत्र को छोड़ के भाग जाएगा। यदि उसमें दुस्साहस होगा, अर्थात वह साहस, प्लेटो के अनुसार साहस वह है जो सच्चाई या सत्य कार्य के लिए शक्ति प्रदर्शन किया जाए, वह शक्ति प्रदर्शन जो है वह साहस होगा। किसी लोगों पे दुराचार करना, किसी को मारना पीटना व्यर्थ में, यह साहस नहीं होगा। यदि सैनिक रण क्षेत्र छोड़कर भाग जाता है, वह डरपोक हो जाता है। यदि वह किसी अन्य लोगों पे, प्रजा पे अत्याचार करता है तो उस पे अंकुश लगाने के लिए उस पे साहस का गुण अति आवश्यक है। अब इस प्रकार देखते हैं हम ज्ञान या बुद्धि की सत्ता के अंतर्गत क्या इन्हें भी सद्गुण की आवश्यकता होती है? जी हाँ, इन्हें भी होती है। क्यों होती है? क्योंकि एक दार्शनिक, एक शासक का काम क्या है? दूसरे लोगों को बातें बताना, उनका कार्य समझाना, उनकी तकलीफ़ों को दूर करना, उनके समस्याओं का निवारण करना, उन्हें सही एडवाइस देना। एक शासक जो है सही तरीके से न्याय कर पाए, यह आवश्यक है। यदि किसी पे ज्ञान का तो भंडार है, लेकिन उस ज्ञान का यूज़ कहाँ करना है, कैसे करना है और कितना करना है, यदि उन्हें इतना ही नहीं पता तो वह ज्ञान किस मतलब का, वह तो व्यर्थ हो जाएगा। उस प्रॉब्लम से बचने के लिए उनमें विवेक का सद्गुण होना अति आवश्यक है। यदि एक दार्शनिक और शासक में विवेक का सद्गुण होगा तभी वह उस ज्ञान का सही सदुपयोग कर पाएंगे। इस प्रकार हम देखते हैं मानव में तीन सद्गुण पाए जाते हैं, संयम, साहस और विवेक। एक मानव में यदि तीनों सद्गुण तो मौजूद हैं, यदि इन तीनों सद्गुण में यदि वो सामंजस्य बिठा ले तो उसका चौथा और सर्वोपरि सद्गुण न्याय उत्पन्न हो जाता है। और यदि जिस व्यक्ति में ये चारों सद्गुण पाए जाते हैं, ये चारों सद्गुण यदि पाए जाते हैं तो उस व्यक्ति का कल्याण होना अनिवार्य है, ऐसा प्लेटो का कहना है। प्लेटो के अनुसार राज्य का निर्माण किससे होता है? राज्य का निर्माण होता है व्यक्तियों से, अर्थात व्यक्तियों में जो सद्गुण मौजूद हैं वही सद्गुण राज्य में भी मौजूद रहेंगे, राज्य में भी वो तीनों सद्गुण मौजूद रहेंगे। उन तीनों सद्गुणों को बताने के लिए प्लेटो ने राज्य को तीन वर्गों में विभाजित कर दिया, एक उत्पादक वर्ग, एक सैनिक वर्ग और तीसरा है दार्शनिक या शासक वर्ग। उत्पादक वर्ग सैनिक वर्ग और शासक वर्ग, इन तीनों में आपसी सामंजस्य यदि होता है, यदि वो तीनों अच्छे से कार्य करते हैं तो एक न्यायपूर्ण राज्य की स्थापना होती है। यदि ये चारों सद्गुण संयम, साहस, विवेक और न्याय, यदि ये चारों सद्गुण एक राज्य में मौजूद हों तो वह राज्य बहुत ही ज़्यादा कल्याणकारी राज्य होगा। इस प्रकार हम प्लेटो के सद्गुणवाद को तो समझ गए हैं। अब इसे समराइज करते हैं कि यदि प्रश्न आता है कि आप प्लेटो के सद्गुणवाद को समझाइए तो हमें क्या लिखना है और क्या छोड़ना है। ये सारी बातें तो हमने समझने के लिए कर ली हैं। आप प्रारंभ करेंगे। प्लेटो ने अपनी ग्रंथ या किताब द रिपब्लिक में न्याय के सिद्धांत का उल्लेख किया है, जिसके अनुसार प्रत्येक मनुष्य को प्रकृति के अनुरूप कार्य करना चाहिए और यदि ऐसा नहीं होता है तो असंतुलन की स्थिति पैदा हो जाएगी। अर्थात हर व्यक्ति को अपने गुण के अनुरूप ही कार्य करना चाहिए। यदि किसी व्यक्ति में योद्धा बनने का गुण है तो उसे योद्धा बनना चाहिए, ना कि वैद्य बनना चाहिए। किसी व्यक्ति में वैद्य बनने का गुण है तो उसे अध्यापक नहीं, वैद्य बनना चाहिए। और यदि किसी व्यक्ति में शासन करने का गुण उपलब्ध है तो उसे शासक बनना चाहिए। अब इसके बाद देखते हैं कि प्लेटो ने जो आत्मा के तीन अंग बताए उन्हें आप लिखिएगा कि इच्छा, भावना और ज्ञान या बुद्धि, ये तीन अंग बताए जिनके अधीन रहकर मानव अपना कार्य करता है। इन तीनों सत्ताओं को बताइएगा कि इच्छा की सत्ता जिसके अंतर्गत व्यापारी, वाणिज्यकर्ता और उत्पादककर्ता ये तीनों आते हैं और इनमें संयम का गुण होना आवश्यक है। उसके पश्चात आप बताइएगा भावना या मनोवेग की सत्ता, इसके अंतर्गत सैन्य कार्य में लगे हुए व्यक्ति आते हैं जिनमें साहस का गुण होना अनिवार्य है। इसके पश्चात तीसरी जो सत्ता है वह बुद्धि की सत्ता, बुद्धि की सत्ता सत्ता के अंतर्गत दार्शनिक और राजा वर्ग आते हैं और इनमें विवेक का गुण होना अति आवश्यक है। इस प्रकार से व्यक्ति में तीन प्रकार के सद्गुण पाए जाते हैं, संयम, साहस और विवेक। इन तीनों सद्गुणों के मेल से एक सर्वोत्तम गुण न्याय उत्पन्न होता है और जिस व्यक्ति में ये चारों सद्गुण मौजूद हैं उस व्यक्ति का कल्याण होना अनिवार्य है। इसके पश्चात आप लिखिएगा कि प्लेटो ने राज्य की अवधारणा के लिए कहा है कि राज्य जो है व्यक्तियों से मिलकर बना होता है और वही व्यक्तियों की तीनों सद्गुण जो हैं राज्य में भी मौजूद होने चाहिए। यदि राज्य में मौजूद होने चाहिए और उन्होंने राज्य को तीन वर्गों में विभाजित किया है, उत्पादक वर्ग, सैनिक वर्ग और दार्शनिक वर्ग। इन तीनों वर्गों में सामंजस्य, आपसी सामंजस्य स्थापित हो जाए तो वह राज्य न्यायपूर्ण राज्य हो जाएगा। आपको बस इतना ही लिखना है। इसके बाद हम देखते हैं कि प्लेटो के इस थ्योरी से, इस सिद्धांत से दो छोटे-छोटे प्रश्न बन सकते हैं। एक तो है प्लेटो के अनुसार न्याय का अर्थ क्या है। प्लेटो के अनुसार अपने स्वाभाविक कर्तव्यों का पालन करते हुए, अपने स्वाभाविक कर्तव्यों का पालन करते हुए दूसरे के क्षेत्र में हस्तक्षेप न करना ही न्याय है और न्याय व्यक्ति और राज्य का सर्वोत्तम गुण है। स्वाभाविक कर्तव्य क्या होते हैं?
जो आपके गुण विद्यमान हैं आप में, वही आपका स्वभाव होगा और उसी स्वाभाविक कर्तव्य का आप पालन करेंगे। दूसरा व्यक्ति है, जैसे एक व्यापारी को एक सैन्य वर्ग के कार्य में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए, वही प्लेटो ने अपने न्याय की अवधारणा में कहा है। जैसा कि हमने देखा है कि न्याय जो है व्यक्ति और राज्य दोनों का ही सर्वोत्तम सद्गुण है। इसके पश्चात प्लेटो का दार्शनिक राजा का सिद्धांत क्या है? अब दार्शनिक भी है, राजा भी है, इसका मतलब उसमें विवेक का गुण होना अनिवार्य है। मतलब एक ऐसा विवेकशील व्यक्ति जो निस्वार्थ हो, निस्वार्थ अर्थात जो स्वयं के कार्य के लिए, स्वयं के कार्य के लिए ही लोगों का उपयोग ना करे, वह राज्य की भलाई के लिए कार्य करे, अपने स्वयं की भलाई ना देखे। फिर उसके बाद कर्तव्यनिष्ठ, अर्थात कि वह किसी भी कर्तव्य से पीछे ना हटे, यदि उसका जो कर्तव्य है वो उसे कंप्लीट करता है तो वो कर्तव्यनिष्ठ कहलाएगा। तो इस प्रकार देखते हैं दार्शनिक राजा का सिद्धांत क्या है। ऐसा व्यक्ति जो स्वयं ही एक विवेकशील, कर्तव्यनिष्ठ और निस्वार्थ हो एवं सम्यक न्याय व्यवस्था स्थापित करने में सक्षम हो, वह व्यक्ति दार्शनिक राजा होगा। इस प्रकार प्लेटो का यह सिद्धांत एक समन्वयवादी, देखा हमने कि तीनों वर्गों के बीच कैसे समन्वय स्थापित करना चाहिए, तथा रचनात्मक सिद्धांत है। रचनात्मक इसलिए क्योंकि उस समय, उस समय में प्लेटो ने ही प्रथम बार इस प्रकार के सिद्धांत की रचना की थी। रचनात्मक सिद्धांत है जिसमें सभी वर्गों के बीच संतुलन स्थापित करने का प्रयास किया गया है। इस प्रकार से हमने प्लेटो का सद्गुणवाद देख लिया। अब अरस्तु के कारणता सिद्धांत को देखते हैं। अरस्तु का कारणता सिद्धांत क्या है, इसे जानने से पूर्व हम अरस्तु के बारे में जानेंगे कि अरस्तु कौन थे। अरस्तु भी एक यूनानी दार्शनिक थे जिनका जन्म तीन सौ पचासी ईसा पूर्व के आसपास जो हुआ था, यूनान में हुआ था। इनके पिता एक राजवैद्य थे। जब ये अल्पायु में ही थे तो इनके पिता की मृत्यु हो गई थी, लेकिन ये बचपन से बड़े ही मेधावी और जिज्ञासु प्रवृत्ति के थे। इन्हें हर चीज़ों को, हर पदार्थों को, हर घटनाओं को देख के इनके मन में जिज्ञासा उत्पन्न होती थी, क्वेश्चन पूछते थे ये सबसे। अब इनकी जिज्ञासु प्रवृत्ति और इतने ही मेधावी होने के कारण इनके रिश्तेदारों ने इन्हें कहाँ भेज दिया? प्लेटो की एकेडमी में भेज दिया। उस समय प्लेटो की एकेडमी जो थी वो one of the best academy थी। अब ये प्लेटो के पास जाते हैं, प्लेटो के पास जाके फिर से ये वही क्वेश्चन वगैरह करते रहते हैं। इस चीज़ से प्लेटो बड़े ही प्रसन्न होते हैं और अरस्तु उनके one of the favourite student थे। प्लेटो की मृत्यु के बाद इनके विचारों में थोड़ा सा डिफरेंस होता था, इसीलिए प्लेटो ने उस एकेडमी को छोड़ दिया और अपनी एक नई एकेडमी डाल ली। जब प्लेटो तीस वर्ष के थे तो राजा फिलिप, जो कि अलेक्जेंडर के पिता थे, मकदूनिया या मैसेडोनिया के राजा, उन्होंने क्या किया, अपने पुत्र के लिए इनको चुना कि आप सर, आप मेरे बेटे को पढ़ाइए, मेरे बेटे को सिखाइए। वही अलेक्जेंडर जो है आगे चल के सिकंदर बना। अरस्तु की जिज्ञासु प्रवृत्ति होने के कारण उन्होंने बहुत ही ज़्यादा सिद्धांतों का प्रतिपादन किया। उसमें से एक सिद्धांत है उनका कारणता का सिद्धांत। कारणता का सिद्धांत कुछ नहीं है, उनकी तत्व मीमांसा का जो लक्ष्य होता है। अरस्तु ने कारणता का सिद्धांत दिया। कारणता का सिद्धांत उनकी तत्व मीमांसा पर आधारित है। तत्व मीमांसा अर्थात तत्वों का विश्लेषण, उनके तत्व कैसे थे, वास्तविक या यथार्थ जगत की व्याख्या करना। वास्तविक या यथार्थ क्या है, जो चीज़ जिस रूप में है उसी रूप में उसको स्वीकार करना, उसी रूप में देखना। जैसे आप एक रास्ते से जा रहे हैं, रास्ते में अंधेरा है, वहाँ एक रस्सी पड़ी हुई होती है, उस रस्सी को देखकर आपको लगता है कि वो कहीं सांप तो नहीं है, पास जाकर आप देखते हैं कि वो सांप नहीं है, रस्सी है। यही यथार्थता है। तो जगत की यथार्थता क्या है, उसका वास्तविकता, उसकी वास्तविकता क्या है, उसकी व्याख्या करना जो था इनका मेन एम था। जगत की परिवर्तनशीलता पे वे अध्ययन करते थे, उसकी विशेषताएं क्या है इस पे अध्ययन करते थे। इसी दौरान उन्होंने एक सिद्धांत प्रतिपादित किया, सिद्धांत बताया कि कारणता का सिद्धांत क्या होता है। प्रत्येक कार्य के पीछे कोई ना कोई कारण अवश्य होगा और उस कारण के बिना जो है उस कार्य की उत्पत्ति नहीं होगी। अब जैसे हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, यहाँ घड़े का एग्जाम्पल लेते हैं। घड़ा हमारा एक कार्य है जिसके पीछे कारण क्या होगा, कुम्हार जो उसका निर्माण करता है, जो उसको बनाता है, वह उसका एक कारण होगा। अर्थात कुम्हार के बगैर इस घड़े की उत्पत्ति संभव नहीं है। कारण के द्वारा कार्य की उत्पत्ति, कुम्हार के द्वारा घड़े की उत्पत्ति, ये तो एक कारण था। इसके अलावा अरस्तु ने बहुत सारे कारण बताए जिनको हम वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहले देखते हैं उपादान कारण। उपादान कारण क्या होता है? जो मटेरियल चाहिए हमको, रॉ मटेरियल चाहिए, जो बेसिक मटेरियल चाहिए किसी कार्य की उत्पत्ति के लिए, किसी के निर्माण के लिए, वो क्या होगा हमारा उपादान कारण। फिर उसके बाद देखते हैं निमित्त कारण। निमित्त कारण क्या होगा? उस रॉ मटेरियल को अपना पावर लगाए, शक्ति लगाए और गति प्रदान करे उसको कार्य रूप में परिणित होने के लिए, तो वो क्या होगा आपका निमित्त कारण होगा। तीसरा है स्वरूप कारण। भाई वो पावर लगाएगा, उसको गति प्रदान करेगा, लेकिन वो किस स्वरूप में ढलेगा इसे भी तो जानना आवश्यक है, तो वो उसका स्वरूप कारण होगा। चौथा है लक्ष्य या प्रयोजन कारण। अर्थात जो वस्तु बननी है फाइनली, जो आपका घड़ा बना फाइनली, वो क्या होगा आपका लक्ष्य या प्रयोजन कारण। इस प्रकार देखते हैं हम कि कार्य रूप में पर, पर, परिवर्तित होने वाला पदार्थ जो है वो उपादान कारण हुआ, कार्य के निर्माण को शक्ति या गति प्रदान करने वाला निमित्त कारण हुआ, स्वरूप कारण कार्य का आकार, रंग, रूप, आकृति, ये जो हुए उसके स्वरूप कारण हुए। लक्ष्य या प्रयोजन कारण के अंतर्गत हम किसे रखते हैं, जिस वस्तु का निर्माण होना है, जिसका एम है हमें बनाना है, वह होगा आपका लक्ष्य या प्रयोजन कारण। जैसे कि हमने पिछला एग्जाम्पल देखा, घड़े का एग्जाम्पल, जिसका एक कारण था कौन, कुम्हार। हम अन्य कारणों के बारे में चर्चा कर लेते हैं।
भाई उस घड़े का निर्माण कैसे होता है, उसका रॉ मटेरियल क्या होता है? मिट्टी और अन्य पदार्थों का जो मिक्सचर होता है, वह मिट्टी जो क्या हुई, उसकी उपादान कारण हुई, वो उसका रॉ मटेरियल हुआ। अब इसे कार्य रूप में कौन परिणित कर रहा है, कौन उसमें शक्ति लगा रहा है, उसे गति प्रदान कर रहा है? जो एक कुम्हार है उसे गति प्रदान कर रहा है, अर्थात वो उसका निमित्त कारण होगा। क्या ये दोनों मिलके लक्ष्य या प्रयोजन को बना पाएंगे, कार्य की उत्पत्ति कर पाएंगे? जब तक कुम्हार के मन में घड़े का स्वरूप नहीं होगा, उसके दिमाग में ये नहीं होगा कि घड़ा कैसा दिखता है, मुझे कितने बड़े घड़े का निर्माण करना है, तब तक वो उस घड़े को नहीं बना पाएगा। यदि उसके मन में खिलौने की आकृति है या दिए की आकृति है तो वह खिलौना बनाएगा या दिया बनाएगा, घड़ा नहीं बना पाएगा। जब तक उसने उस आकृति, उस स्वरूप के बारे में नहीं सोचा है, घड़े का निर्माण नहीं होगा। इस प्रकार फाइनली वो बना पाएगा क्या? घड़ा। आपके घड़े का निर्माण हुआ, अर्थात घड़ा आपका लक्ष्य या प्रयोजन कारण हुआ। इसे एक अन्य एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं। आप जैसे थर्माकोल की, प्लास्टिक के आप प्लेट्स होते हैं, कटोरी होते हैं, उन्हें देखते हैं, उनका यूज़ करते हैं। भाई उसके लिए रॉ मटेरियल क्या होगा? वो प्लास्टिक की शीट, वो थर्माकोल की शीट जो है वो रॉ मटेरियल होगा। अब रॉ, वो रॉ मटेरियल क्या होगा? आपका उपादान कारण होगा। जिस मशीन से, जिस व्यक्ति के द्वारा वह बन रहा है वो क्या होगा? निमित्त कारण होगा। और जिस शेप का बनाना है, जिस आकार का बनाना है, इतनी बड़ी थाली बनानी है कि इतनी बड़ी थाली बनानी है, इतनी बड़ी कटोरी बनानी है, वो आपका स्वरूप कारण होगा। और फाइनली जो प्रोडक्ट, प्रोडक्ट आपके पास बन के आएगा वो आपका लक्ष्य या प्रयोजन कारण होगा। इस प्रकार हम अरस्तु के चारों कारणों को समझ लेते हैं। लेकिन बाद में अरस्तु ने बताया कि इन चारों कारणों में से दो महत्वपूर्ण कारण कौन से हैं? उपादान कारण और स्वरूप कारण। उसने उपादान कारण को मैटर या पदार्थ की संज्ञा दी, स्वरूप कारण को साइज या आकार की संज्ञा दी। उस, उनका कहना था कि उपादान कारण में, उपादान कारण में सारा कुछ लक्ष्य प्रयोजन कारण जो है, जो जिस वस्तु का निर्माण होना है, जो कार्य है, वो पहले से ही निहित होता है। अन्य कारक जो हैं, अन्य कारण जो हैं, केवल उसके प्रकटीकरण, प्रस्तुतिकरण में सहयोग करते हैं। अर्थात इसे हम एक एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। एक पत्थर से एक मूर्तिकार को मूर्ति बनानी है, उस पत्थर में मूर्ति का स्वरूप तो पहले से ही मौजूद होता है, मूर्तिकार केवल और केवल उसमें अवांछित जितने पदार्थ हैं उनको अलग करता है। इस प्रकार मूर्ति का निर्माण होता है। अर्थात मूर्ति तो उस पत्थर में पहले से ही मौजूद थी, घड़ा तो उस मिट्टी में पहले से ही मौजूद था, जिसका प्रकटीकरण यहाँ कुम्हार ने किया और उस मूर्ति का प्रकटीकरण किसने किया? शिल्पकार ने किया। इस प्रकार से हम अरस्तु के कारणवाद को हम समझ गए हैं। अब देखते हैं इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन देखते हैं, क्योंकि कारणवाद जो है, अरस्तु का कारणवाद 2018 पीएससी मेंस में पूछा जा चुका है। अब पहला क्वेश्चन है, प्लेटो के सद्गुणवाद को समझाइए। इसके बारे में हमने चर्चा कर ली है कि कैसे आप उसके आत्मा के अंगों को बताएंगे, सत्ता को बताएंगे और उसमें कितने सद्गुण होते हैं जो आपके संयम, साहस, विवेक और उनसे कैसे न्याय सद्गुण बनता है और जो चारों से के मिलन से आपका कल्याण होता है व्यक्ति का और कल्याणकारी राज्य की स्थापना होती है, उनको आप बताइएगा। प्लेटो के दार्शनिक राजा के सिद्धांत के बारे में हमने पढ़ लिया कि एक विवेकशील व्यक्ति, कर्तव्यनिष्ठ और कल्याणकारी राज्य की स्थापना के लिए जो व्यक्ति चाहिए और कैसा व्यक्ति चाहिए, वही दार्शनिक राजा होगा। प्लेटो के अनुसार कितने सद्गुण हैं? प्लेटो के अनुसार चार सद्गुण हैं, न्याय सर्वोत्तम है और बाकी तीनों अन्य सद्गुण भी हैं। अरस्तु के कारणता सिद्धांत, इसके बारे में हमने चर्चा कर ली है, चारों कारण को बताइएगा और लास्ट में समराइज करके आप दो कारणों की विशेषता को बता दीजिएगा। अरस्तु के अनुसार किसी कार्य के होने के लिए कितने कारण आवश्यक है? कितने कारण आवश्यक है? चार कारण आवश्यक हैं। ये आपको जैसे दार्शनिक राजा का सिद्धांत है, न्याय का सिद्धांत है, इसे जो है दो नंबर में पूछा जा सकता है। कितने सद्गुण हैं ये दो नंबर, चार नंबर और आठ नंबर तीनों में पूछा जा सकता है। प्लेटो के सद्गुणवाद को समझाइए, आठ नंबर पे पूछा जा सकता है। अरस्तु के कारणता सिद्धांत को आपके चार नंबर, आठ नंबर पे पूछा जा सकता है। किसी कार्य के होने के लिए कितने कारण आवश्यक है, ये दो नंबर और चार नंबर पे भी पूछा जा सकता है। इस प्रकार आज हमने प्लेटो और अरस्तु के सिद्धांतों को जान लिया। आशा करता हूँ आप सभी को ये समझ आया होगा। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition Community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।